21 अगस्त को भारत बंद हो रहा है। मसला सुप्रीम कोर्ट का आदेश, कोटे के अंदर कोटा, SC Reservation के अंदर जो लागू करने के आदेश दिए गए हैं उसको लेकर ये पूरा आंदोलन खड़ा किया जा रहा है। तो इसके पीछे आखिर कौन है और आखिर यूपी में इसका क्या असर होगा और Mayawati ने इस बंद को समर्थन क्यों दिया है? Mayawati जो कि इस तरह के बंद, भारत बंद की विरोधी रही हैं पहले, उन्होंने आखिर समर्थन क्यों दिया, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा उनहत्तर हज़ार जो शिक्षक भर्ती थी उसमें आरक्षण का फॉर्मूला लागू नहीं किया गया, ऐसा हाईकोर्ट ने माना और दोबारा मेरिट लिस्ट जारी करने को कहा। इस पर कैसे भाजपा सरकार, योगी सरकार फंस गई है, घिर गई है और वो क्या रास्ता निकालने का प्रयास कर रही है, इस पर बात करेंगे। सभी विषयों पर बात करने के लिए हमारे साथ होंगे हमारे वरिष्ठ साथी कुबूल जी। कुबूल जी, दो जो मुद्दे हमने बताए दोनों के ही केंद्र में है आरक्षण।
बेशक।
पहला SC Reservation को लेकर है और दूसरा जो मेरिट में गड़बड़ी और ओबीसी रिजर्वेशन ठीक से लागू ना किया गया, इस तरह के आरोप थे, उसको लेकर हाईकोर्ट का फैसला आया है। पहले बात कर लेते हैं SC Reservation और जो 21 अगस्त को भारत बंद की बात कही जा रही है और सोशल मीडिया पर लगातार ट्रेंड हो रहा है 21 अगस्त को भारत बंद, Mayawati ने भी इसको समर्थन दे दिया है। पहले तो हम जानना चाहेंगे कि ये जो 21 अगस्त का भारत बंद है वो आखिर बुलाया किसने है, कौन लोग हैं इसके पीछे?
देखिए, निश्चित तौर पे जब खास तौर से एक तारीख को जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया एक अगस्त को एस सी एस टी एक्ट को सब कैटेगराइज करने का और राज्यों का अधिकार दिया, उसके बाद Twitter पे पहले चलता है सेव रिजर्वेशन, मतलब आरक्षण बचाओ का एक ट्रेंड करता है।
जी। जी। जी।
लेकिन उसी समय हरियाणा में एक बैठे सतपाल तंवर नाम के शख्स जो भीम सेना चलाते हैं, उन्होंने वो Facebook लाइव पे आते हैं।
जी।
लाइव पे आने के बाद वो एक सीधे सीधे 21 अगस्त भारत बंद का ऐलान कर देते हैं। हालांकि वो मामला उस समय तक तूल नहीं पकड़ता है, वो दो तीन दिन है, लेकिन दूसरे दिन से उसमें लगातार Twitter पे स्पेस शुरू हो जाती हैं, डिबेट चर्चा शुरू हो जाती है, Mayawati प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगती है, उससे एक बज़्म क्रिएट होने लगता है।
जी।
लेकिन जैसे ही क्रिएट होता है उसमें फिर कुछ हरियाणा के जो एक्टिविस्ट हैं वो उसमें इन्वॉल्व होते हैं। इन्वॉल्व होने के बाद वो मामला लगातार धीरे धीरे माहौल बनना शुरू हो जाता है और वो लगातार फिर ट्रेंड कर रहा है।
जी।
आप अगर देखेंगे पिछले तीन दिनों से वो टॉप जो ट्रेंड है उसमें से जो है वो शामिल है इक्कीस अगस्त भारत बंद का ऐलान।
जी।
लेकिन ये मामला जब खासतौर से हरियाणा के जो सतपाल तंवर हैं उनके वहाँ से शुरू होता है, लेकिन इसके पीछे जो फोर्सेज लगती हैं उसमें तमाम बहुजन संगठन हैं, हैं ओबीसी संगठन है, आरक्षण बचाओ समिति है वो, इसके अलावा बस बसपा का इन्वॉल्व, बसपा जिस तरह से इन्वॉल्व हुई, फिर चंद्रशेखर की भीम जो आर्मी है वो इन्वॉल्व हुई, उसके बाद से लगातार देखेंगे आप तमाम जो सोशल एक्टिविस्ट हैं खासतौर से दलित और ओबीसी समुदाय से, वो लगातार इसको लेके माहौल बना रहे हैं। और माहौल बनाने का ही नतीजा है कि आप देखिए कि बसपा भी आर जो है इसके पक्ष में खड़ी हो गई है और ये समर्थन का ऐलान कर दिया है कि हम भारत बंद में शामिल रहेंगे।
जी।
चंद्रशेखर, इसमें मुझे लगता है कि जो बसपा का भारत बंद है इसके पीछे भी Akash Anand की एक बड़ी भूमिका रही है।
जी। जी।
Akash Anand ही इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वही हरियाणा में करते हैं और हरियाणा में करके कहते हैं। तो निश्चित तौर पे जो बताया मैंने कि एक सतपाल वो हैं और ये सतपाल तंवर वही शख्स है जिसने के खिलाफ 2018 में जो SC ST act के खिलाफ भारत बंद हुआ था 2 अप्रैल को, उसके खिलाफ 10 एफआईआर दर्ज हुई थी। 10 10 राज्यों में 15 एफआईआर दर्ज हैं उसके खिलाफ, और उसने उस समय बुलाया था। उसमें आप देखेंगे 8 से 10 लोगों की मौत हो गई थी, हिंसक आंदोलन हो गया था। फिर उसी शख्स ने इसका सिगो छोड़ा, लेकिन ये माहौल बहुत गर्म हो चुका है।
बिल्कुल, माहौल गर्म है और तैयारियां भी ज़ोरों से चल रही हैं। कितना सफल होगा ये कल देखने को मिलेगा। पर जो ये जो Mayawati का समर्थन है इस तरह की आंदोलनों से, खासतौर पर जब भारत बंद का आह्वान होता है, क्योंकि SC ST act को लेकर जो बदलाव हो रहे थे उसको लेकर 2018 में जो भारत बंद बुलाया गया था उसका Mayawati ने विरोध किया था, और अब अचानक से वो इसके समर्थन में आ गई हैं। क्या इसको कैसे देखा जाए पॉलिटिकली? इसको यूपी में जो Mayawati सिकुड़ी है, उनकी पार्टी जो सिकुड़ी है, क्या उसके पीछे ये कारण है कि Mayawati चाहती हैं कि भाई वो मुखर दिखा, दिखाई दें आरक्षण के मुद्दे पर, या कुछ और कारण है इसके पीछे?
देखिए, निश्चित तौर पे जो एक बहुत बड़ा कारण आपने कहा कि बसपा की जो सिकुड़ती ज़मीन है वो निश्चित तौर पे एक चिंता का सबब है।
जी।
थोड़ा सा बसपा की एक राजनीति इस तरह की रही है कि वो आंदोलनों का और सड़क पर उतर के कोई धरना प्रदर्शन, विरोध प्रदर्शन की राजनीति नहीं करती रही। कांशीराम के दौर से भी आप देखेंगे तो कैडर बेस्ड पार्टी रही है, वो कैंप लगाती थी गाँव में, उन कैंपों के ज़रिए अपने लोगों को जोड़ती थी, उनके अवेयरनेस फैलाती थी, दलित राजनीतिक चेतना की बातें होती थी, उस तरह की बातें वहाँ होती थी और वहाँ से। लेकिन आप देखें कि बसपा मुझे लगता है कि पैंतीस साल के बाद उत्तर, मतलब 35 साल के बाद सड़क की राजनीति है। मंडल कमीशन के आरक्षण के मुद्दे पे उतरी थी, जहां बोट क्लब पे एक धरना प्रदर्शन बड़ा रैली हुई थी, उसमें बसपा के लोग शामिल हुए थे और ये विरोध प्रदर्शन के तौर पे था। दूसरा जो है छोटे छोटे ऐसे कुछ मामले हुए जो खासतौर जो है वो Mayawati पे टिप्पणी का मामला रहा हो उन पे, लेकिन कोई प्रदेश स्तर तक के अगर आंदोलन और संघर्ष में तो मुझे लगता है कि बसपा पहली बार उतरने जा रही पैंतीस साल के बाद, और बाकायदा इसके लिए Mayawati लगातार एक माहौल बना रही हैं। एक चीज़। दूसरी चीज़ है, Akash Anand ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि हमारे समाज के द्वारा बुलाई गए जो भारत बंद का आह्वान किया गया है उसमें बसपा के लोग शामिल होंगे, बसपा के झंडे बैनर दिखेंगे, यानी कि बसपा के लोग कल पहली बहुत अरसे के बाद सड़क पे उतरेंगे, उतर के वो प्रदर्शन करेंगे, वो तहसीलों में जाएंगे और वहाँ से जाके राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजेंगे कि जो SC ST act के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में फैसला आया है उसको बदला जाए और उसको जो SC ST आरक्षण है उसको नवी सूची में डाला जाए। तो मसला है कि ये एक चीज़। दूसरी चीज़ आपने कहा बसपा का, निश्चित तौर पे बसपा जिस तरह से 2012 के बाद से उसकी सियासी ज़मीन सिकुड़ी है, उसके बाद बसपा पे लगातार सवाल उठ रहे थे। पहला सवाल यही उतर रहा उठ रहा था कि बदली हुई जो राजनीति है उसमें Mayawati अपने एसी रूम से निकलती नहीं है, कहीं जाती नहीं है, कोई धरना प्रदर्शन सड़क, क्योंकि दूसरी तरफ दिख रहा था चंद्रशेखर आज़ाद जैसे नेता हर जगह उपस्थित नजर आते थे, कहीं छोटी सी घटना हो जाए तो वहाँ खड़ी नजर आती थी, लेकिन बसपा नहीं दिखती थी। तो बसपा पे जो इस तरह के इल्ज़ाम लगते थे, मुझे लगता है उस नैरेटिव को Mayawati ने तोड़ने की कोशिश की है। चाहे आप देख लीजिए कि हाथरस का कांड रहा हो, वहाँ अपने प्रतिनिधिमंडल को भेजने की बात रही हो, या फिर अब अब जो ख़ास तौर से ये एस सी एस टी मतलब आरक्षण है, इसके जो फैसला आया है उसको लेके जिस तरह से वो भारत बंद के समर्थन में उतरी हैं, और जिस तरह से Mayawati आप देखिए लगातार जिस दिन से फैसला आया है उस दिन से सोशल मीडिया से लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस से लेके लगातार कर रही हैं और भारत बंद का का समर्थन में, और जिस तरह से उन्होंने भारत बंद का समर्थन किया है उसके बाद बसपा के तमाम नेता सतीश चंद्र मिश्रा से लेके अशोक गौतम और सब आप देखिए रामजी गौतम, अशोक सिद्धार्थ, इस तमाम नेताओं ने लगातार ट्वीट करके माहौल, Akash Anand, सब ने एक माहौल बनाना कल से शुरू कर दिया है।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो बसपा ये समझ गई है कि अब की राजनीति में घर बैठे काम नहीं चल सकता है, अगर हमें दोबारा उभरना है तो हमें अपने लोगों के बीच में संदेश देना है, और बसपा इसी सियासी मजबूरी में इस तरह की राजनीति की तरफ वो लौटी है।
हम्म।
ये बसपा की राजनीति का एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है अगर देखा जाए तो।
हम्म। बिल्कुल बड़ा टर्निंग पॉइंट है। और बड़ा टर्निंग पॉइंट एक जो फैसला हाई कोर्ट का आया उनहत्तर हज़ार भर्ती कर लेकर, वो भी यूपी की राजनीति कम से कम एक बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हो रहा है और उसको लेकर तमाम सियासत भी हो रही है। विपक्ष आरोप लगा रहा है कि आप तो इस भर्ती की गड़बड़ी की बात मान नहीं रहे थे। सरकार के सामने अब रास्ता क्या है? सरकार ने सुप्रीम कोर्ट न जाने का फैसला किया है। सरकार का कहना है कि वो हाई कोर्ट के फैसले का सम्मान करेगी और हाई कोर्ट ने जो आदेश दिया है कि नई मेरिट लिस्ट जारी करिए, उसके लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। अब इसमें जोखिम एक ये भी बताया जा रहा था कि अगर नई और जो लिस्ट आएगी उसमें जो सवर्ण कैटेगरी के तमाम जो टीचर्स हैं वो बाहर हो जाएंगे, तो उनको भी बताया जा रहा है कि उनको भी समायोजित करने की तैयारी हो रही है। यानी कि जो ओबीसी हैं उस समाज के लोग भी खुश रहें, वो नाराज़ ना रहें, जो सवर्ण कैटेगरी के लोग हैं वो बाहर हो गए नाराज़ ना हो जाएं, तो उसकी तो कुल मिलाकर सरकार हर रास्ता देख रही है कि कहीं से भी उसको विरोध ना झेलना पड़ा। हालांकि विपक्ष लगातार इस पूरे मसले को लेकर एग्रेसिव है, क्योंकि चार साल से ये मामला चल रहा था, जब से भर्ती हुई थी उसके बाद से लगातार ये मामला चला आ रहा था। कोर्ट में लंबी लड़ाई लड़ी गई, जिसके बाद अब ये फैसला आया और सरकार को बात माननी पड़ रही है।
देखिए, निश्चित तौर पे जो ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला है, ये बीजेपी के लिए एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई का मामला है।
जी। जी।
और ख़ास तौर से जब आरक्षण का मामला आ जाता है तो बीजेपी के लिए ऐसे ही आरक्षण बहुत मतलब सांप के बिल में हाथ डालने जैसा है बीजेपी के लिए ख़ास तौर से।
हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ये एक बड़ी वजह रही है। और ऐसे में जिस चीज़ को लेके अब समस्या ये है कि जो इस भर्ती के ख़ास तौर से अब फैसला हाई कोर्ट के आने के बाद जो भर्तियां रद्द कर दी गई, इसका जो इफेक्ट पड़ेगा अगर सरकार वाकई सुप्रीम कोर्ट नहीं जाती है तो निश्चित तौर पे जो आपने कहा कि जो खास तौर से सवर्ण सवर्ण जो शिक्षक भर्ती हुए हैं सवर्ण समुदाय के, उनके ऊपर असर पड़ेगा। और ये कोई एक दो नहीं, करीब नौ से दस हज़ार शिक्षकों के ऊपर गाज गिरेगी, एक चीज़।
हम्म जी।
दूसरी तरफ आप जाइए तो दूसरी तरफ जो है जो लोग आंदोलन कर रहे थे, बीजेपी क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद से जो उसके ऊपर दलित ओबीसी का विरोधी तमगा लगता था, अब बीजेपी इसमें कोई और सुप्रीम कोर्ट जाके वो और तम अपने आरोपों को और ज़्यादा अपने ऊपर नहीं मान लेना चाहती।
जी।
इसीलिए बीजेपी ने या योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश के तय किया है कि हम इसको लेके सुप्रीम कोर्ट में चुनौती नहीं देंगे।
जी।
लेकिन अभी सरकार की तरफ से बहुत स्पष्ट नहीं कहा गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी या नहीं जाएगी।
हम्म।
लेकिन फैसला आते ही जिस तरह से केशव प्रसाद मौर्य ने सवाल खड़े कर दिए कि ये ओबीसी की जीत है, ये मतलब अपनी ही सरकार
जी। हाँ। और अनुप्रिया पटेल इस मामले में पहले से एग्रेसिव थी, उसके अलावा आप देखिए ओम प्रकाश राजभर, संजय निषाद, सब कोई एक्टिव हो गया है।
एग्रेसिव थी, तब एक्टिव हो गए और ये कहीं ना कहीं योगी सरकार के लिए बैकफुट पे जाना और मगर लेकिन समस्या यही है कि जो इससे इफेक्ट हो रहा है, अब जो खासतौर से नई सूची जारी होती है, जो इससे इफेक्ट होगा वो बीजेपी का हार्ड कोर वोट बैंक है, पहली बात तो वो इफेक्ट होने जा रहा है।
जी।
अब सरकार का कहना है कि हम इसको समायोजित करेंगे। अरे आप समायोजित कैसे करेंगे? उनहत्तर हज़ार को आप जो है अठहत्तर हज़ार या अस्सी हज़ार वैकेंसी नहीं कर देंगे ना, जो भर्ती जितनी है उतनी तो भर्ती रहेगी।
बिल्कुल।
आप नौ हज़ार कहाँ से किस तरह से भर्ती करेंगे? एक चीज़। दूसरी चीज़ मुझे लगता है कि अब देखिए, एक तरफ अगर सरकार नई सूची जारी करती है, जो इसके इफेक्ट में आ रहे हैं, मुझे लगता है वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं बच्चे जो इससे प्रभावित होंगे, जिनकी नौकरियों पर खतरा बढ़ेगा, मुझे लगता है वो जाएंगे और वो जाके सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे सकते हैं।
हम्म। जी।
अब इस सरकार के लिए ये होगा कि एक तरफ देखिए हमने, हमारा फर्ज था, हमने तो जो है अपनी जारी कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ तो मामला अभी कानूनी पेच में फंसना ही फंसना है, एक चीज़।
जी।
दूसरी चीज़ यह है कि आरक्षण का मामला लगातार जिस तरह से हो रहा है, उत्तर प्रदेश जिस तरह से उसके केंद्र में है, उत्तर प्रदेश में आप देखिए लोकसभा चुनाव में जिस तरह से बीजेपी को नुकसान आरक्षण बना हुआ था, आरक्षण का
सबसे बड़ा मुद्दा यही बना हुआ था। विपक्ष ने सबसे बड़ा नैरेटिव जो सेट किया था वो यही सेट किया था कि आरक्षण खत्म हो जाएगा, 400 सीटें इसीलिए मांग रहे हैं क्योंकि संविधान बदलना चाहते हैं, इस तरह की बात।
खा जाएगा,
और कहीं ना कहीं लोगों के दिमाग में ये बात पनप भी गई और उसका वोटिंग पैटर्न पर असर नजर भी आया। और उसके बाद से बीजेपी लगातार काउंटर करने का प्रयास कर रही है, मगर जो फैसले हो रहे हैं, जो घटनाएं हो रही हैं, उन उलझा रही हैं।
वो लगातार उसको उलझाती ही जा रही है, उससे वो मामला सुलझ नहीं रहा है।
जी।
कभी केशव प्रसाद मौर्य जो है बयान दे के परेशानी पैदा कर देते हैं, तो कभी सहयोगी दल कर देते हैं बीजेपी के लिए, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं जो कि ठाकुर समुदाय से हैं, वो सवर्ण समुदाय से हैं, तो ऐसे में अपोजिशन को भी बीजेपी पे जो है आरक्षण विरोधी का टैग करना या नैरेटिव गढ़ना बहुत आसान हो जाता है, एक चीज़। दूसरी तरफ यह है कि जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे, देखिए बीजेपी कैसे इसमें और फंस गई है। ये फैसला जो खासतौर से जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे उनका मानना है कि अगर नई सूची जारी होती है तो ये कोई सरकार ने नहीं किया, सरकार अपनी स्वेच्छा से नहीं किया, ये तो उनके आंदोलन का असर है और उनके संघर्ष का असर है कि ये तो हाई कोर्ट का आदेश है, एक चीज़।
जी।
और जो ओबीसी है उसका भी विश्वास नहीं है, तो सरकार के लिए मुश्किल है कि कि अगर वो नई सूची जारी कर दे रही है, जारी करने के बाद जिनको समायोजित करेगी, जो लोग उसमें उसका फायदा होगा, दलित ओबीसी जो जो आरक्षण से वंचित रह गए थे, उनको लग रहा है कि उनके आरक्षण का डाका डाला गया था, उनको लाभ मिलेगा, वो भी ये मानने को तैयार नहीं कि योगी सरकार ने उनको कोई प्रोत्साहन दिया। ये तो सर, वो मानना है कि हाई कोर्ट से आदेश है, ये तो मेरी कोई सरकार ने स्वेच्छा से नहीं किया बल्कि हाई कोर्ट के फैसले से किया, एक चीज़।
जी। जी।
दूसरी तरफ जो प्रभावित हो रहा वो ये होगा कि वो जो उसका वोट बैंक है, जो बीजेपी का कोर वोट बैंक है, उसको लगेगा कि हमारी जो है दलित ओबीसी को, को के लिए आज जो है उनको उन नौकरियों से वंचित कर दिया गया। तो बीजेपी के लिए दोनों तरह के, और ख़ासतौर से ये फैसला तब आया है जब उपचुनाव को लेकर सरगर्मियां गर्म हैं, तो इसका जो सीधा इफेक्ट है वो मुझे लगता है बाईपोल पे पड़ेगा और उत्तर प्रदेश की 10 लोकसभा जो विधानसभा सीटों पे चुनाव है वो कहीं ना कहीं बीजेपी को प्रभावित करेगा।
जी। हम्म बिल्कुल। और इसीलिए मुझे लगता है कि सरकार का जो फिलहाल स्टैंड है वो कहीं से भी जोखिम नहीं लेना चाहती है। वो चाहती है कि सभी वर्ग कैसे संतुष्ट हो जाए, ऐसा कोई बीच का रास्ता निकाला जाए ना उसका जो कोर वोट बैंक है वो नाराज़ हो, या जो नया वोट वोट बैंक तैयार हुआ है उसके लिए ओबीसी समाज वो नाराज़ हो।
निश्चित
तो कुल मिलाकर इस तरह के फैसले के बीच का रास्ता, हाँ बिल्कुल।
बैलेंस बनाने की कोई, आपने जो कहा कि दरअसल लोकसभा चुनाव में जो कहा नहीं जाता कि दूध का जला माठा भी फूक के पीता है, कहावत है, तो बीजेपी के साथ वही स्थिति है कि बीजेपी अब जो है इस मामले में और ज़्यादा अपने आप को नहीं फंसाना चाहती, अपने हाथ।
जी जी। और देखिए ये मामला बोली चल ही रहा था और इसी बीच लेटर एंट्री वाला पूरा मसला आ गया, उसको लेकर भी सरकार ने आज पूरा बैक मतलब वापस ले लिया पूरा फैसला, और यूपीएससी को लिखा है, प्रधानमंत्री की तरफ से दरखास्त की गई है।
जी जी, एक बड़ा इशू है, हाँ, उसके संज्ञान में भी आरक्षण है। देखिए आज सरकार ने यही कहा ना कि जो इस तरह की भर्तियां होती थीं जो खास तौर से, उनमें भी एससी एसटी आरक्षण का प्रावधान किया जाएगा।
जी। हम्म हम्म हम्म
यानी कि सरकार किस तरह से लगातार आरक्षण के मामले पर उलझती जा रही और उस उलझने के चक्कर में लगातार फैसला करती जा रही है।
हम्म हम्म
अगर आपको यही प्रावधान रखना था तो फिर यूपीएससी के थ्रू आरक्षण के जरिए तो भर्तियां हो ही रही थी, तो अब क्यों जरूरत पड़ गई?
जी। हम्म
लेकिन जरूरत ये पड़ी क्योंकि बीजेपी के खिलाफ जिस तरह का माहौल akhilesh yadav उत्तर प्रदेश में खड़ा कर रहे थे, Mayawati सबसे पहले इस मुद्दे को Mayawati ने उठाया, फिर ये कहूंगा Mayawati ने जिस तरह उठाया उसके बाद राहुल गांधी ने इसको वो किया और दोनों akhilesh yadav ने, और जिस तरह से ये भर्तियां शुरू किया और ये बताना शुरू किया कि ये सरकार कैसे दलित और ओबीसी के आरक्षण को वंचित कर रही है, उसके जरिए कैसे बैकडोर से एंट्री कर रही है, और ये यूपीएससी वाले पोस्टों के जरिए मतलब एक तरह से ब्यूरोक्रेसी वाले वो है, तो ये बहुत बड़ा जो है बीजेपी के लिए।
हम्म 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 हम्म
इसीलिए और जो खासतौर से लोकसभा चुनाव में भी आप जिस बात का जिक्र कर रहे थे वही चीज़ यहाँ स्टेब्लिश फिर हो रही थी कि संविधान के नैरेटिव को, आरक्षण को जो है एक तरह से आरक्षण को दरकिनार करने की कोशिश हो रही है और दलित ओबीसी की भागीदारी को ख़त्म किया जा रहा है।
हम्म
इस तरह के जो नैरेटिव है उसके वजह से ही बीजेपी ने इस फैसले को पलटा है। मोदी सरकार ने भी इस फैसले को फिलहाल के लिए उसका बीच का रास्ता निकाला।
बिल्कुल, यूपीएससी को बोल दिया गया है कि लेटरल एंट्री जो 45 पदों पर भर्तियां डायरेक्ट होनी थी उस पर रोक लगा दी जाए, उसका विज्ञापन रोक दिया जाए।
और मुझे लगता है कि एक और मुझ, मुझे लगता है कि जिस तरह से कल भारत बंद है और जिस तरह से Mayawati ने समर्थन किया है उसका प्रभाव मुझे उत्तर प्रदेश में दिखेगा।
हम्म हम्म
ऐसे में ये मामला एक और बड़ा था, तो सरकार नहीं चाहती थी कि कल इस तरह की भी बातें जिक्र हों, दलित समुदाय के बीच में और कोई मैसेज जाए।
हम्म जी। हम्म
तो मुझे लगता है इन्हीं सारी कारणों को देखते हुए सरकार ने अपने दो कदम पीछे खींच लिए।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर सरकार आज की तारीख में बिल्कुल नहीं चाहती कि जो मैसेज लोकसभा चुनाव के दरमियान गया कि सरकार, मोदी सरकार आरक्षण विरोधी है या संविधान विरोधी है, और इस तरह की जो नैरेटिव बना वो कोई भी ऐसा फैसला हो, कोई भी ऐसा फैसला ज़मीन पर लागू हो जिससे इस छवि को और डेंट लगे और दिक्कत आए, इसीलिए ये जो फैसला लेटरल एंट्री वाला है उसको भी वापस लिया गया है। और यूपी सरकार उनहत्तर हज़ार की जो भर्ती है उस मसले पर भी पूरी तरीके से बीच का रास्ता निकालने का प्रयास कर रही है। और जो एस सी एस टी में जो कोटा विद इन कोटा की बात हो रही है उस पर भी मोदी सरकार का स्टैंड साफ है कि वो इसके पक्ष में नहीं है। तो कुल मिलाकर बीजेपी ज़रा भी जोखिम नहीं लेना चाहती इस पूरे मसले पर। ये पूरी बातचीत हमने जो कि आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। बाकी जो भी अपडेट्स, ऐसे राजनीतिक अपडेट्स आते रहेंगे आप तक हम यूँ ही पहुँचाते रहेंगे। आप देखते रहिए TV9 digital. शुक्रिया।